नमस्कार मित्रों, मकर संक्रांति बहुत ही पवित्र पुण्य दिन, जिस दिन भगवान सूर्य मकर राशि में होते हैं और उत्तरायण होते हैं, इस दिन बहुत सारे दान पुण्य नियम लिए जाते हैं। उन्हीं में से एक नियम है रास्ते पर राह पर झाड़ू लगवाने का एक साल तक नियम लेना। उसकी कहानी की आज हम आपके लिए जानकारी लेकर आए हैं। एक बुढ़िया माई थी, वह बहुत ही धर्मात्मा थी, धार्मिक कार्य करती थी। गर्मियों में गर्मियों के कपड़े दान करती, सर्दियों में सर्दियों के गर्म कपड़े दान करती। जो भी आता उसको खाली हाथ ना जाने देती, बिना भोजन के तो किसी को भी नहीं जा-, जाने देती थी। बहुत ज़्यादा दान पुण्य किया करती थी। भूखे को खाना खिलाना, प्यासे को पानी पिलाना, कभी वस्त्र देना, कभी बर्तन देना, सभी तरह के दान पुण्य व्रत नियम किया करती थी। सभी तीर्थ वो कर चुकी थी। इस प्रकार बुढ़िया माई हर काम करती थी और भगवान से प्रार्थना करती थी, हे भगवान आप मुझे वैकुंठ में वास देना। दिन पर दिन बुढ़िया माई बहुत ज़्यादा बुरी होती गई। एक दिन वह आया जब बुढ़िया माई की मृत्यु हो गई। मृत्यु के बाद उसके पोता पोती पुत्रों ने सभी ने बहुत अच्छे से उसका संस्कार किया, सब कार्य किए, लेकिन बुढ़िया माई की आत्मा को शांति न मिली। वह जंगलों में भटकने लगी। वहाँ पर भेड़ चलाने वाले जाया करते थे, उन्हें कुछ आवाज़ आती तो एक दिन उसने पूछा, तुम कौन बोलती हो? उसने कहा, मैं उसकी माँ हूँ और मेरी आत्मा ऐसे ऐसे तड़प रही है क्योंकि मैंने कभी भी राह पर झाड़ू नहीं लगवाई, राह झाड़ू का कोई नियम नहीं लिया, जिससे कि मैं रास्ते में नहीं जा सकती। रास्ते में आने वाले कांटे मेरे पाँव में चुभ रहे हैं। तब वह भेड़ वाला उस बुढ़िया के घर गया और उस बुढ़िया की कही हुई सारी बात बताई। बुढ़िया के पौत्र और पुत्र वहाँ जंगल में आए और तब उन उन्हें भी यह जानकारी मिली कि बुढ़िया माई की आत्मा तड़प रही है क्योंकि उसने कभी भी राह बुहारने का नियम नहीं लिया था। तब उन्होंने अपनी माँ से यह सब देखकर अपनी माँ के निमित्त राह झा राह को बुहारने का अर्थात रास्ते में झाड़ू लगवाने का नियम लिया, जिससे कि बुढ़िया माई के मार्ग में आने वाली सारी बाधाएं दूर हो जाएं, उसका मार्ग साफ हो जाए, कोई भी कांटा उसके पाँव में ना चुभे, जिससे उसकी माँ आत्मा को शांति मिले। तो मित्रों, राह बुहारने की यह आपके साथ कथा मैंने अपनी दादी माँ के मुख से सुनी हुई आज आपके साथ शेयर की है।
जीवन में एक बार राहा बुहारने या अपना रास्ता साफ करने का नियम जरूर लेना चाहिए, जिसमें हम सफाई कर्मचारी को कुछ दक्षिणा, झाड़ू, टोकरा दे देते हैं और एक साल तक रास्ता साफ करवाया जाता है ताकि परलोक में हमारे मार्ग में आने वाली सभी बाधाएं, सभी कंकड़, पत्थर, कांटे दूर हो जाएं। तो राहा बुहारने की यह जानकारी और वीडियो आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक एंड कमेंट भी करें। सकरात से हम रोड साफ़ कराने का या राह बुहारने का जो नियम लेते हैं वह कैसे ले सकते हैं, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां जाकर चेकआउट कर सकते हैं और यह नियम भी सकरात से उठा सकते हैं।